Hello students, welcome to my YouTube channel. तो कैसे हो आप सब लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो जैसे कि आप लोगों को पता है कि आप लोगों की Delhi D.el.ed और डीपीएससी की फर्स्ट मेरिट लिस्ट आ चुकी है। तो आगे का प्रोसेस एडमिशन्स का क्या होने वाला है उस बारे में हम बात करेंगे। Documents आपको क्या क्या चाहिए verification के लिए उसके बारे में भी हम बात करने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू से एंड तक ज़रूर देखना, काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है ये वीडियो आपके लिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसे कि थर्टी फर्स्ट अगस्त को आप लोगों की फर्स्ट मेरिट लिस्ट आ गई। अब आगे का प्रोसेस क्या है, एक से पाँच सितंबर तक आप लोगों की जो है डॉक्यूमेंट verification की डेट है, यानी एक से पाँच सितंबर तक आप लोग अपने कॉलेज में जाके डॉक्यूमेंट verification करा सकते हो। जो भी कॉलेज आपको अलॉट हुआ है, चाहे वो गवर्नमेंट कॉलेज हो या प्राइवेट कॉलेज हो, जो भी कॉलेज आपको अलॉट हुआ है उसमें आपको जाना होगा, अपने Documents को verification करानी होगी। Documents क्या-क्या आपको चाहिए वो मैंने अलग से वीडियो बनाई हुई है, रिक्वायर्ड Documents फॉर verification, उस वाली वीडियो को आप ज़रूर देख लेना। उसका जो लिंक है मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में भी आपको दे दूँगा, तो वहाँ से भी आप जाकर उस वीडियो को देख सकते हो। उसमें मैंने सारे Documents बताए हुए हैं अच्छे से कि क्या-क्या Documents आपको चाहिए होंगे, तो उस वीडियो को आप ज़रूर देखना। तो Documents मैं ऊपर ऊपर से वैसे आपको बता देता हूँ क्या-क्या है। तो टेंथ क्लास की मार्कशीट सर्टिफिकेट, ट्वेल्थ क्लास की marksheet certificate, provisional certificate twelfth class का। अगर आप किसी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, S C, S T, O B C या ई डब्ल्यू एस, तो उसका सर्टिफिकेट आपको चाहिए होगा। साथ में आप लोगों को मेडिकल सर्टिफिकेट चाहिए होगा एम बी बी एस डॉक्टर से बना हुआ। वो कैसे बनवाना है वो भी उस वीडियो में मैंने आपको बताया हुआ है, तो उस वीडियो को आप देख लेना। साथ में आप लोगों को कुछ प्रिंट आउट चाहिए होंगे, जैसे आपको अपने अलॉटमेंट लेटर का प्रिंट आउट चाहिए होगा, और जो थर्टी सिक्स हंड्रेड आप पे करोगे, थर्टी सिक्स हंड्रेड की आपको फ़ी पे करनी होगी इससे पहले, तो वो पे करोगे उसका भी प्रिंट आउट आपको चाहिए होगा। तो ये सारी चीज़ें आपको लेकर जानी होगी, और इनके जो हैं दो दो फ़ोटोकॉपी के सेट, साथ में आपको चार पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोग्राफ लेकर जाने होंगे। तो ये मैंने ऊपर ऊपर से मोटा मोटा बता दिया है आपको Documents. बाकी जो Documents हैं कुछ रह गया हो तो आप उस वाली वीडियो को ज़रूर देख लेना, उसमें मैंने अच्छे से समझाया हुआ है क्या क्या Documents आपको चाहिए होंगे। तो वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो थर्टी सिक्स हंड्रेड आपको कहाँ पे पे करने हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। आपको SCERT की official website पर जाना होगा। वहाँ पे जाने के बाद आपको अपने डैशबोर्ड में लॉगिन करना होगा। दिखा देता हूँ मैं आपको। तो यहाँ पे आप स्क्रॉल डाउन नीचे करोगे तो यहाँ पे जो ऑप्शन दिया हुआ है apply for SCERT counselling for D.El.Ed 2022, इस पे आपको क्लिक करना होगा। और अगर आप d.el.ed आपने अप्लाई किया है तो।
यहाँ पे आने के बाद आप लोगों को ये डिटेल्स फिल करनी होगी, जैसे अपना एप्लीकेशन नंबर आपको फिल करना होगा, पासवर्ड आपको फिल करना होगा और यहाँ पे सिक्योरिटी पिन नंबर आपको फिल करना होगा जो यहाँ पे आपको दिया हुआ है। ये सारी चीज़ें फिल करने के बाद साइन इन आपको करना होगा। साइन इन करने के बाद में लेफ़्ट साइड में लेफ़्ट साइड में आप लोगों को ऑप्शन दिया गया होगा फ़ी पेमेंट के लिए। तो फ़ी पेमेंट आप लोगों को ऑनलाइन ही करनी होगी। थर्टी सिक्स हंड्रेड की आप लोगों को फ़ी पेमेंट करनी होगी और साथ में आपको अपनी सीट को फ्रीज़ या फ्लोट करना होगा, वो भी ऑप्शन आपको यहीं पे मिल जाएगा लॉगिन करने के बाद में। तो अगर आपको अपना कॉलेज अच्छा लग रहा है, यानी उसमें आपको एडमिशन लेना है, तो आप अपनी सीट को जो है फ्रीज़ कर सकते हो। अगर आपको अच्छा नहीं लग रहा है, आप चाहते हो कि अगली लिस्ट में जो है उससे ऊपर की प्रेफरेंस का आपको कॉलेज अलॉट हो, तो आप अपनी सीट को फ्लोट भी कर सकते हो। और जो अलॉटमेंट लेटर है वो भी आप यहीं पे आपको मिल जाएगा, तो यहीं से आप डाउनलोड करके उसका प्रिंट आउट निकलवा सकते हो। तो ये सारे Documents वगैरह आपको लेकर जाने होंगे। एक से पाँच सितंबर तक आपकी जो है डेट है verification के लिए। तो एक से पाँच सितंबर तक वर्किंग डेज़ में आप लोग जा सकते हो verification के लिए। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि d.el.ed और टीचिंग से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। Thank you so much.